Hello friends, welcome to my channel. इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फटाफट और मज़ेदार वीडियो का आनंद लेते रहिए। दोस्तों, आज का एक बेहतरीन टॉपिक मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ, जिसके लिए हर पढ़ाई करने वाला या युवा वर्ग या कैरियर बनाने को लेकर के जो चिंता में है उनके लिए एक सटीक आंसर इसके अंदर आज मिलेगा आपको, जिससे हो सकता है उन लोगों की राह क्लियर हो जाए कि अब आखिर लाइफ में फ्यूचर के लिए अपने को करने का क्या है। तो वो अभी मैं आपको बताता हूँ कि आज हम किस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है सरकारी नौकरी। सरकारी नौकरी दोस्तों एक ऐसी चीज़ है आज की लाइफ में जीने के लिए हर आदमी जो पढ़ाई कर रहा है, जिसका मोटो एक पैसा कमाना है, अच्छा पैसा कमाना, वो सबसे पहले सरकारी नौकरी चाहता है। तो ये सरकारी नौकरी दोस्तों आप भी जानते हैं कि इतनी आसान नहीं है, क्योंकि इसके लिए आप जानते हैं कितनी पढ़ाई करनी पड़ेगी, लेकिन उसके बावजूद भी सक्सेस होंगे या नहीं होंगे इसके लिए कोई गारंटी नहीं है। इसलिए ये जो चीज़ है मैं आज आपके लिए ऐसी जानकारी कलेक्ट करके लाया हूँ, पाँच या छः कलेक्ट करके लाया हूँ, जिससे आपको बिल्कुल क्लियर जानकारी हो जाएगी कि यस ये आपकी लगेगी या नहीं लगेगी, इसके पीछे मेहनत करनी है या नहीं करनी है, किसी भी प्रकार का रीजंस है वो सारे अभी मैं खुल के सामने कर दूंगा कि सरकारी नौकरी आखिर किन लोगों की लगती है। इसमें जो जानकारी दी जा रही है वो लगभग लगभग सही मिलेगी, बाकी कुछ परसेंट अपवाद भी हो सकती है, लेकिन मेन मेन जो रीजंस है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, मैं इसमें अपना हार्ट ड्रॉ करके आपको समझाता हूं कि किस जगह पे आपके क्या पॉइंट्स होंगे, उसकी वजह से आपको ये सरकारी नौकरी 100% मिलेगी। तो जरा इसमें मैं आपको ड्रॉ करके बता देता हूं जो हमारी मुख्य लाइनें होती है, जैसे कि ये हार्ट लाइन, और इसके अलावा ये जो हमारी जीवन रेखा होती है, यहाँ से इस तरह से यूं निकल करके यूं जाती है, और इसी से जुड़ी हुई हमारी मस्तिष्क रेखा, हार्ट, माइंड एंड लाइफ। तो दोस्तों इन्हीं से और इन्हीं के बीच के अंदर क्या सिम्टम्स ऐसे बनेंगे जिसकी वजह से आपकी लाइफ के सरकारी नौकरी होगी। तो उसके लिए मैं सबसे पहले नंबर का जो पॉइंट है वो कवर करता हूं आपके सामने। ये ये पहले नंबर का पॉइंट होगा, अगर हथेली में सूर्य पर्वत उभरा हुआ हो। देखो दोस्तों, सूर्य पर्वत कहां होता है? ये जो आपकी अनामिका उंगली होती है, ये इस जगह पे, ये इसका पर्वत ज्यादातर इस डायरेक्शन के अंदर यहां आपको मिलेगा। अगर ये यहां उभरा हुआ है, आप ऐसा मान सकते हैं ये वाली चीज इस एरिया से जहां भी उभरी हुई नजर आएगी आपको, तो सबसे पहले नंबर की निशानी ये हो गई आपकी कि इस इंसान को सरकारी नौकरी मिलने के चांस सबसे ज्यादा रहेंगे।
क्योंकि दोस्तों ये जो सूर्य ग्रह होता है ये सरकारी, सरकार का ग्रह होता है, सरकार का ग्रह है। इसलिए अगर सूर्य पर्वत उभरा हुआ है तो मान लीजिए बल्ले बल्ले है, उसकी नौकरी लगनी ही लगनी है। सूर्य पर्वत उभरा हुआ। सेकंड नंबर का पॉइंट की मैं बात करता हूं इसी के साथ में, अगर गुरु पर्वत से सूर्य पर्वत की ओर कोई रेखा आए तो, अब ये गुरु पर्वत दोस्तों कौन सा होता है? ये गुरु पर्वत हमारी जो तर्जनी अंगुली होती है, इसके अंदर अगर ये उभरा हुआ है प्लस इसकी तरफ से कोई रेखा इस तरह से आ रही है तो मान लीजिए कि उसकी भी वारे न्यारे हैं, क्योंकि गुरु जो है सरकारी क्षेत्र के अंदर लाभ देने वाला ग्रह होता है। गुरु हमारा अगर उच्च का है और इसके अलावा इस तरह से उसके ऊपर लाइन आ रही है यहां से यहां तक, तो आप मान के चलिए उसकी सरकारी नौकरी पक्की है। यानी गुरु से सूर्य की ओर रेखा का आना इसके साबित करता है कि आपकी सरकारी नौकरी यहां लगेगी। तीसरे नंबर का पॉइंट है, अगर गुरु पर्वत पर सीधी रेखाओं का जाल, या अपन कह सकते हैं किस तरह से वो रेखाएं होती है, मैं आपको जरा ड्रॉ करके दिखा दूं। अगर इस तरह से ये रेखाएं आपको यहाँ नजर आ रही है, अपनी हथेली पे आप चेक करेंगे, इस जगह पर आपको ये सीधी रेखाएं आड़ी इस तरह से होती है और सीधी इस तरह से होती है। अगर ये रेखाएं आपको नजर आ रही है तो इससे भी आपका अंदाजा लगाया जा सकता है कि बंदा मेहनत थोड़ी सी करेगा लेकिन सरकारी नौकरी मिल जाएगी। सीधी रेखाएं गुरु पर्वत पर। चौथे नंबर के पॉइंट की मैं बात करता हूं तो वो है अगर भाग्य रेखा, ये आपकी भाग्य रेखा मैं जरा बता दूं, इस तरह से ड्रॉ आपके हाथों में हो रही होगी। अगर इस भाग्य रेखा से एक शाखा सूर्य पर्वत की ओर चली जाए, इस तरह से आप देख रहे हैं, ये अगर शाखा इस तरह से सूर्य पर्वत की ओर चली गई तो बहुत ज्यादा चांसेस है इस आदमी के कि इसकी सरकारी नौकरी लगेगी। यानी भाग्य रेखा और सूर्य पर्वत की ओर चली जाए। पांचवें नंबर का एक स्पेशल और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर ये रेखा यहां से जाती हुई गुरु पर्वत की ओर चली जाए, यानी पहला सूर्य पर्वत, दूसरा गुरु पर्वत, अगर गुरु पर्वत की ओर चली जाती है तो वो भी सरकारी नौकरी लगने के चांस है। कुछ लोगों की यहीं खत्म हो जाती है ये रेखा, तो वो मान के चले कि सरकारी नौकरी के चांसेस उनके नहीं है। अगर ये लंबी होकर के सूर्य और गुरु की तरफ जाती है तो ये आपके सरकारी नौकरी के पूरे पूरे चांस है। तो दोस्तों ये पांच पॉइंट आज आपको मैंने बताए, ये अगर आपके हाथों में है तो मान के चलिए सरकारी नौकरी के फुल एंड फ्लैश चांसेस हैं, क्योंकि ये जो जानकारी मैंने दी आपको ये बिल्कुल सटीक जानकारी है, इसके अलावा भटकना नहीं है अपने को कोई और निशानी पे। ये पांचों पॉइंट ही अपने आप के अंदर सरकारी नौकरी के निशान के द्योतक है, यानी कि उससे पता चल जाएगा अपने को इसकी नौकरी लगेगी या नहीं लगेगी। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और मेरे दी हुई जानकारी से संतुष्ट हैं तो लाइक करें, कोई सवाल है आपका तो कमेंट करें और मिलते हैं जल्दी ही आपसे नए टॉपिक के साथ में, किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ में। Thank you very much.